पिछले सत्र में हमने यह सर्वसमिका देखी और इसका उपयोग देखा। अब मित्रों, इस सत्र में हम एक और सर्वसमिका देखेंगे। चलिए इस सर्वसमिका को देखते हैं। यह समीकरण कहता है कि अगर हम दो चर a और b को जोड़ेंगे और उसे a घटा b से गुणा करेंगे तो यह a वर्ग घटा b वर्ग के समान होगा। क्या आप पता लगा सकते हैं कि क्या यह सर्वसमिका है? चलिए देखते हैं। इस व्यंजक पर गौर कीजिए। चलिए इसे कोष्ठक खोलकर सरलीकृत करते हैं। यह इसके समान होगा। अब यहाँ क्योंकि AB BA के समान है, धनात्मक AB और ऋणात्मक AB रद्द हो जाएँगे, तो हमें यह मिलेगा। देखिए, यह वही व्यंजक है जो यहाँ दाएँ पक्ष में है। तो इसका मतलब यह है कि यह एक सर्वसमिका है। इस सर्वसमिका को देखने का एक दिलचस्प तरीका भी है। चलिए मान लीजिए कि हमारे पास एक वर्ग है जिसका भुजा A है और हम इस वर्ग में से एक छोटे वर्ग को हटा देंगे जिसकी भुजा की लंबाई B है। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इस बचे हुए भाग का क्षेत्रफल क्या होगा? इस बचे हुए भाग का क्षेत्रफल निकालने के दो तरीके हैं। चलिए पहले वाले को देखते हैं। हम यह देख सकते हैं कि यह बचा हुआ क्षेत्रफल दो आयतों में बांटा जा सकता है। इस पहले आयत की लंबाई a के समान है और चौड़ाई a घटा b के समान होगी। चलिए अब इस दूसरे आयत की ओर नजर डालते हैं। हम देख सकते हैं कि इस आयत की चौड़ाई b है और इसकी लंबाई a घटा b के समान होगी। लेकिन अब ध्यान दीजिए कि इस आयत की चौड़ाई इस दूसरे आयत की लंबाई के समान है। तो हम इस आयत को यहाँ से हटाकर यहाँ जोड़ सकते हैं। ये करने से हमें एक बड़ा आयत मिला। इस बड़े आयत की लंबाई a जोड़ b है और इसकी चौड़ाई a घटा b है। हम जानते हैं कि आयत का क्षेत्रफल उसकी लंबाई गुणा चौड़ाई के समान होती है। इस प्रकार इस आयत का क्षेत्रफल a जोड़ b गुणा a घटा b होगा।
तो इस बचे हुए भाग का क्षेत्रफल हमें यह मिलता है। इस क्षेत्रफल को खोजने का एक दूसरा तरीका भी है। यह क्षेत्रफल असल में इस बड़े आयत के क्षेत्रफल घटा इस छोटे आयत के क्षेत्रफल के समान है। इन दो वर्गों का क्षेत्रफल क्या होगा? बड़े वर्ग का क्षेत्रफल ए वर्ग होगा और छोटे वर्ग का क्षेत्रफल बी वर्ग होगा। तो इसका मतलब है कि बचे हुए भाग का क्षेत्रफल ए वर्ग घटा बी वर्ग के समान होगा। अब क्योंकि यह दो व्यंजक इस बचे हुए भाग के क्षेत्रफल के समान है, इसलिए यह दो व्यंजक एक दूसरे के भी समान होंगे। तो इस तरह हमें यह सर्वसमिका मिलेगी। तो इस सत्र में हमने यह सर्वसमिका देखी। अगले सत्र में इस सर्वसमिका को कैसे इस्तेमाल करें, इसके कुछ उदाहरण देखेंगे।